साथियों, पहले हमारे देश में कुछ लोग चाहते थे कि टेक्नोलोजी और वो कहते भी थे कि टेक्नोलोजी तो केवल अमेरों की चीज है, भारत तो गरीब देश है, इसलिए भारत के लिए टेक्नोलोजी का क्या काम? जब हमारी सरकार टेक्नोलोजी को मिशन बनाने की बात करती थी, तो बहुत से राजनेता, कुछ खास किसम के एक्सपर्स उस पर सवाल खड़ा करते थे, लेकिन आज देश ने उन लोगों की सोच को नकारा भी है और गलत भी साबित किया है, आज देश की सोच अलग है, नई ह आज हम टेक्नोलोजी को गरीबों की मदद के, उनकी प्रगती के एक टूल के रुप में देख रहे हैं, आज दुनिया देख रही हैं, कैसे भारत में टेक्नोलोजी पारदर्शिता और इमानदारी ला रही हैं, कैसे टेक्नोलोजी नए अवस्वरों को पैदा करने में उन्हें गरीबों को सुलब बनाने का काम कर रही है, और कैसे टेक्नोलोजी सरकार और लाल फिता साही पर सामान्य मानवी की निर्भरता को कम कर रही है, आप आज के ही यूनिक प्रोड़क को देखिए, आज हम यहां तक इसलिए पहुँचे हैं, क्योंकि देश ने जनदन खातों को खोलने, उन्हें मोबाइल और आधार से जोडने, और जैम जैसी व्यवस्ता के लिए वर्षों महनत की हैं, जब जैम को शुरू किया गया था, तब बहुत से लोग इसके महत्व को नहीं समझ पा रहे थे, लेकिन इसकी एहमियत को हमने लॉकडाउन के समय देखा, जब दुनिया के बड़े-बड़े देश परिशान थे कि लॉकडाउन में कैसे अपने गरीबों की मदद करें, लेकिन भारत के पास एक पूरी व्यवस्ता तैयार थी, दूसरे देश अपने यहां के पोस्ट ओफिस और बैंक खुलवा रहे थे, तो वहीं भारत महिलाओं के बैंक खातों में सीधे आर्थिक मदद भेज रहा था, भारत में अब तक डायरेक बैनिफिट ट्रांसपर के जरिये करिब साड़े सत्रह लाग करोड रुपिये सीधे लाभारतियों के खातों में बेजे जा चुके हैं, आज केंद्र सरकार तीन सो से जादा योजनाओं का लाभ, डिबीटी के माद्यम से डायरेक बैनिफिट ट्रांसपर के माद्यम से लोगों तक पहुचा रही है, लगबग 90 करोड देशमाचियों को, इसके तहट किसीने किसी रुप में लाभ हो रहा है, राशन हो, LPG गैस हो, इलाज हो, स्कॉलर्शिप हो, पैंशन हो, मजदुरी हो, गर बना ले के लिए मदद हो, ऐसे अनेक लाभ DBT से मिल रहे हैं, पी-एम किसान सम्मान निदी के तहट, एक लाग 35,000 करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक एकाउंट में पहुचाए गए हैं, इस बार तो किसानों से जो गेहूं की सरकारी खरीद हुई हैं, उसका लगवग 85,000 करोड रुपिये सीधा किसानों के बैंक खातों में ही ट्रास्पर किया गया है, इन सारे प्रयोगों का बहुत बड़ा लाभ ये हुआ है, कि देश के करीब करीब पौने 2,00,000 करोड रुपिये से अधीक गलत हाथों में जाने से बचे हैं, झाल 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 झाल झाल